मोदी सरकार की नीतियों और उनके फैसलों की मुखालफत तो विपक्षि दलों के तरफ से लगातार की जा रही है लेकिन अब सरकार की परिशानी उनके सांसद ही बढ़ा रहे हैं क्योंकि संसद के दोनों संदों के संसद प्रधान मंत्री नरेंदर मोदे की शुरू की गई संसद आदश ग्राम यूचना में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखा रहे हैं जिसका खुलासा सरकारी आकड़ों में हुआ है साल 2014 में जब भारती जनता पाटी सत्ता में आई थी तो पीम मोदी ने लाल किली की प्राचीर से अपने पहले संबोधन में स्वतंतरता दिवस पर राश्ट निर्मान के लिए संसद आदश ग्राम यूचना की खोशना की थी जिसमें लोकसभा संसदों से घुजारिश की गई थी कि साल 2016 तक अपने या अपने शेत्र के एक गाउं को एक आदर्श गाउं बनाए पीयम मोदी ने कहा था कि साल 2016 के बाद दो और गाउं का चैन करें और 2019 के बाद कम से कम पांच मौडल गाउं का चैन कर विकास करें उन्होंने राज्यसभा सांसदों से भी कहा था कि वो किसी एक गां को गोद लें, लेकिन पीएम मोधी की अपील उनके सांसदों को ही रास नहीं आई, क्योंकि योजना शुरू होने के पांच साल बाद भी सरकारी आंकडे बताते हैं कि सांसदों को इस योजना में चौधा को शुरू हुए सांसद आदर्श ग्राम यूचना के पहले चरण में 703 सांसदों ने गाउंगों को गोद लिया था दूसरे चरण में ये संख्या खटकर 497 रह गई तीसरे चरण में 301 सांसदों ने गाउंगों को विक्सित करने के लिए गोद लिया चौधे चरण में संख्या खटकर 252 पर आ गई यानी पांस साल में 451 सांसदों की संख्या खटकर गई खटकर चरणों में अब तक मात्र 1753 ग्राम पंचायत ही गोद लिये जा सके हैं केंद्री ग्रामिन विकास मंत्राले की वेबसाइट पर मौजूद आकडों के मताबिक दिसंबर 2019 के आखर तक 252 सांसदों ने चौथे चरण में सांसद आगदर्श ग्राम यूजना के तहट ग्राम पंचायतों को गोद लिया है इन में से 208 लोक सफा के सांसद हैं जबकि 44 राज्य सफा के सांसद हैं ऐसे में सवाल उठना लास्मी है कि जब सांसद ही पी एम की यूजना से किनारा कर रहे हैं और गाउं के विकास में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखा रहे हैं तो कैसे सबका साथ सबका विकास का नारा ह प्रकीकत बन पाएगा डीबी लाइफ की रिपूर्ट